इस तिमाही में दो महीने करीब धाई महीने तो बहुत ही जादा कोविट के प्रकोप में अफेक्टेड रहे लेकिन उसके बाद भी रेलवे करमचारियों ने और अधिकारियों ने सबने मिल करके एचीवमेंट के लिहाद से पिछले साल से कहीं अच्छा हमने परफॉर्म किया है हमने हाईएस्ट एवर लोडिंग की है हाईएस्ट एवर अर्मिंग की है गुड्स में ऐस वेल आज जो डिफरेंट कमोज़ अपने बिजनेस बढ़ाए हैं नए नए बिजनेस जो की फलाई तो हमने काफी एचीव किया साथ नहीं हमने काली इतना ही नहीं किया सोलर हर हर ऑपने को आगे बढ़ाने की कोशिश करिये इनर्जी जनेरेशन हमने सबसे ज़्यादा किया करीब करोड की सेविंग एक्स्ट्रा तीन महिने में किया थी पांच करोड की शोलर पांच करोड की यूनिट करीब हम जनरेट करने वाले हैं सोलर से इस साल में रेलवे इलेक्रिफिकेशन का काम अल्रेडी बहुत तेजी से चल रहा है हमारा 82% साल में पूरा हो जाएगा इस साल का करीब 567 का टारगेट को भी हम पूरा कर रहे हैं जुलाई में हम expect कर रहे हैं कि महोबा खज्राओं का हो जाएगा हमने डीजल से एलेक्रिक वगाडियां नौप यर गाडियां इस तीन महीने में चेंज करी हैं जिससे हमारी डीजल की सेविंग होगी और बिटर एनरजी से गाड़ी चलेगी इन्वार्मेंट भी इंप्रूव होता है इससे फिर हमने वैक्सिनेशन को अपना पूरा प्लान बना रखा है कि हम 100% लोगों को रेलवे के एंप्लाईज को लगा चुके हैं जिसमें से और तालीस हजार बाहर के और रेलवे के अलावा लोगों को हमने वैक्सिनेट किया है जो कि इस देश के लिए सहायक रहेगा तो और अपने होस्पिटल में हम आगे आने वाली किसी भी संभावना से कि कोई अगर वापस से कोवीड की लहर आती ह है इलाहबाद में तो हम एक हजार लगा रहे हैं तो हम अपनी यह भी तैयारी कर रहे हैं कि आगे आने वाली किसी भी परेशानी को हम डील कर सके हैं और आक्सीजन की शॉर्टेश से मतलब शॉर्टेश हमको कभी ना हो एस विल एस हमने डिफरेंट हंडेट बेट्स का इटल यहां इलाहबाद में चल रहा है आगरा आगरा हमारी छोटी जगहें हैं लेकिन फिर भी हमने वहां पर लेविल का अभी बीस बेट तैयार कराया है उसको हम चला लेंगे तो हम चारों तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि हम इस देश को की एकॉनमी को सुधारने में इस द परसेंट की परफॉर्मेंस है मारी जो की हाइस टेवर एंसी आर में इतनी परफॉर्मेंस कभी रही नहीं होगी और मेल एक्सप्रेस गाडियां हम करीब एक्टी सिक्स परसेंट अल्रेडी री स्टार्ट कर चुके हैं कोईड खतम होने के बाद तो आप यह कह सकते हैं कि हम पर्यास कर रहे हैं भारती रेल को आगे बढ़ाने का भारती रेलवे जो है लाइफ लाइन कही जाती है और कुरोंड से बड़ी भूमिका भारती रेलवे गए नहीं और चलाए जा ही रचोंट दिल्ली से हावडा हो इन सबके लिए में लाइन होता है तो NCR की बहुत प्रमुख भूमिका थी oxygen supply को बढ़ाने में हमने करीब 1500 पॉने 200 ट्रेने चलाई थी और उस समय तो बहुत ही ज्यादा required थी country के लिए और बहुत high speed पे चलाई थी हमने in fact राजधानी की speed से उन गाड़ियों को चलाया था तो उस समय तो हमने बहुत ज्यादा contribution किया था थी था है